लोक गीत बहुत सरल टॉपिक है, अगर लोकगीतों से परिचित हैं तो आराम से हो जाएंगे। जैसे एक गीत है पावना, नाम सुना है? पावना, वही पावना भी दो प्रकार के होते हैं। सामान्यतः पावना शब्द जवाई के लिए यूज होता है, लेकिन अब ये जवाई और जवाई के जो रिश्तेदार हैं उनके लिए भी ये शब्द की यूज हो रहा है। तो अब जो गीत गाए जाते हैं कि पावना गाए जाते हैं, तो वो किसके लिए गाए जा रहे हैं मुख्य रूप से? जवाई के लिए और जवाई के पिताजी के लिए, यानी बेटी के ससुर जी के लिए और बेटे के ससुर जी के लिए। बेटे के ससुर जी भी पावना की श्रेणी में आएंगे, लेकिन अगर पावना शब्द किसी एक के लिए के फिक्स कर दें तो वो जवाई के लिए। ये गाने कैसे होते हैं? गीत गाने नहीं है, ये गीत है। ये क्या है? गीत है। कैसे गीत होते हैं ये? गाए नहीं कभी? शहर में गालियों भरे गाने नहीं मिल चलते हैं क्या? गाए नहीं कभी? एक पीढ़ी ऐसी आएगी जब उनके पास कोई गाना ही नहीं रहे, कोई गीत ही नहीं रहेगा। अभी जो महिलाएं हैं, जो पचास साठ साल की जो महिलाएं हैं, उनके पास गीतों का बहुत बड़ा कोष है। आपके पास एक के पास भी पावना नहीं है, है क्या? है, है नहीं है। एक पावना होता है और एक सीटना होता है, दोनों एक जैसे ही है, <clears throat> दोनों <clears throat> एक जैसे, दोनों को साथ में लिख लो। सीटने थोड़े गालियों भरे गाने होते हैं। काली कुत्ती परणाऊ धन है, सुना हुआ है? सुना हुआ? वो शादी में गाते हैं, कुत्ती भी गोरी नहीं, काली कुत्ती परणाऊ धन है। वो क्या है? सीटना है। ये देख लो, पावना और सीटना जवाई और जवाई पक्ष के लोगों के लिए गाया जाता है, रिश्तेदारों के लिए गाया जाता है। कौन सा? सीठना या पावना। गांव में आज भी चलते हैं ये, शहरों में नहीं चलते हैं। गांव में कोई शादी में जाओ और पूरा पार्टिसिपेट करो उसमें, एक भी अवसर मत गवाओ। शहरों में वही गाते हैं जो गांव से जुड़े हुए हैं। हाँ नहीं तो नहीं नहीं तो, तो गा, हाँ, गाते हो ना, तो इसका मतलब शहर की संस्कृति जो पुरानी है वो चली आ रही है, वो चली आ रही इसलिए है। अब जो कॉलोनियों में बैठे हैं वो क्या गाएंगे? वो नहीं गाएंगे, वो तो कुंडी मत खड़काओ राजा, सीधे अंदर आओ राजा, ये गाने गाएंगे वो।
शादी के गाने नहीं गाएंगे। हाँ हाँ यही है, मैंने देखे हैं। अरे मैं यार शादी में तो शादी के गाने गवा दो, अली मौला अली मौला गा रहे हैं वहां पर, हैं? मुकाबला मुकाबला गा रहे हैं गाना। देखे मैंने गाने में कि क्या ये गाना मैं कि शादी में आप मेवाड़ मारवाड़ क्षेत्र में जाओ, शादी की पूरी कैसेट आती है जिसमें शादी के पाठ बैठाने, गणेश जी के लाने से लाने से लेकर के लास्ट में लड़की की विदाई तक के पूरा सीरीज होती है उसमें, गाने में, बातों में, एक एक चीज की घटना को। कैसेट कौन सी? ऑडियो कैसेट, वीडियो कैसेट नहीं, ऑडियो कैसेट। सुना है कभी? सुना है? हाँ, एक म्यूजिक कैसेट कंपनी है, वो निकालती है ये। तो वो पूरा उसमें प्रो, पूरा प्रोग्राम, सारे गीत होते हैं उसमें, एक शादी में गाने गाए जाने वाले सारे। तो ये दोनों क्या है? सीटना क्या होते हैं? गालियों भरे गाने होते हैं, मीठी मीठी गालियां। कैसी गालियां? मीठी मीठी गालियां। ये गाने लगभग पूरे राजस्थान में प्रचलित हैं, पूरे राजस्थान में प्रचलित हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि क्षेत्र विशेष में प्रचलित, ये पूरे राजस्थान में है। कहीं पर ज्यादा है, कहीं पे कम है, कहीं पे अब भी है और कहीं पे धीरे धीरे <coughs> ये कम हो गए। ये गीत है जला, क्या होता है? नहीं, जल्ला देखण में, हाँ आप अब डेरा होता ही नहीं है। डेरा होता है क्या? कहाँ होता है? आप अभी शादी में लेटेस्ट कौन सी शादी में गए थे? कौन सी शादी में गए अभी हाल ही में? कोई शादी अटेम्प्ट की थी क्या? हमारे चाहे लोकल हो चाहे अमेरिका से आई है बारात, डेरा होगा, बारात को ठहराया जाएगा प्रॉपर तरीके से, है? हाँ, और बारात रुकती है डेढ़ दिन तक। जैसे आज बारात आई, हाँ हमारे समाज में राजपूतों में बारात का खर्चा एक शादी जस्ट डेढ़ ही पड़ जाती है। सामान्य लोगों की एक शादी डेढ़ ही पड़ जाती है। खाना पीना बाकी सारा कॉमन होता है, खाना पीना डेढ़ पड़ जाता है। जैसे आज बारात आई है तो आज शाम को शादी है, कल शाम को बारात वापस आएगी, तो उनका रहना खाना पीना वगैरह सारा, पीना नहीं, दारू वगैरह नहीं चलता हमारे, हमारे हैं असंभव है। राजपूत, मैं राजपूत थोड़ी, मैं तो राजपुरोहित की बात कर रहा हूँ। हाँ वो मैं यहाँ बात नहीं करूंगा उसके बारे में, वो तो राजशाही ठाठ है, हम तो कोई, हम तो राजवंश से जुड़े हुए लोग हैं। चले जाओ वहां पर जूनागढ़ किले में पूरा हिस्ट्री मिल जाएगी हमारे समाज की। तो वो एक रौब है, साठ हजार रुपये किलो का सामान खाना आसान है क्या? है? साठ हजार रुपये किलो का, दो दो किलो चला जाता है। अब तो रोक लग गई है, रोक लगा दी गई है समाज के लोगों ने कि नहीं ये फालतू खर्चा है। तो ये क्या आता है, बारात आने से पहले जो बारात का जो रहने का स्थान बनाया जाता है, वहाँ कुंवारी लड़कियाँ उस बारात को देखने जाती है। बारात मतलब क्या कहते हैं उसको, अरे डेरा को, डेरा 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 को देखने जाते हैं, तब ये गीत गाते हैं। तब ये लिख लो, देखो, बारात के ठहरने के स्थान को यानी डेरा को <clears throat> देखने जाते समय, डेरा को देखने जाते समय कुंवारी लड़कियों के द्वारा गाया जाता है, कुंवारी लड़कियों के द्वारा गाया जाता है। कौन सा गीत? जल्ला। जल्ला पूछा हुआ प्रश्न है, ऐसा प्रश्न आएगा ना तो इस प्रकार के चार गीत दे देंगे और सामने अवसर दे देंगे कि कब गाया जाता है या कौन सा गलत है कौन सा सही है। अब देखो तीन चार ऐसे ऐसे गीत हैं, जैसे एक गीत है कांगसियो। कांगसियो तो पता ही है, कंगा, एक कंगा होता है, एक कंगी होती है, कांगसी कहते हैं जिसको, जुए निकालने में काम आती है, बारीक होती है ना, जुए पड़ती है, अब तो कम पड़ती है जुए, पहले बहुत ज्यादा पड़ती थी जुए, अब पड़ती है कि जुए अब कम पड़ती है, क्योंकि धाना थोड़ा सा स्वच्छता के प्रति ज़्यादा जागरूक हो गए हैं 2015 के बाद। तो 2015 के बाद जुए भी क्या हो गए हैं, कम हो गए। पहले महिलाएं पुरुष भी नहाते कम थे। गांव में महिलाएं जब चोटी बनाती थी तो एक बार जब चोटी बना दी ना तो 15 दिन तक वो चोटी वैसी रहती थी, हैं? इसीलिए सिर नहीं धोया जाता था, सिर रोज नहीं धोते थे, सिर सोमवार और शुक्रवार को ही धोते थे। हाँ, सिर्फ नहाते नहाते इससे नीचे नीचे वाला मुंह धो दिया, बाकी बाल वगैरह धोते नहीं। लेकिन जो कांगसिया मतलब जब चोटी बनाते समय, अब चोटी बना रहे हैं, अब चोटी गूंथते हैं ना पूरी, तो कम से कम एक महिला की चोटी गूंथने में लगभग आधा पौन घंटा लग जाता है। तो यूं नहीं है कि कंघ में लगाया ना घुमा, हाँ, गाल दी पेंसिल और बन गई जूडो, वो नहीं है। पूरी चोटी को यूं करके एक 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 को लेकर के पूरा पैक किया जाता है ताकि बाल अगले दस पंद्रह दिन तक बाल उड़े ही नहीं, बाल एक भी पुल पड़ी है बाहर निकल जाए। तो उस दौरान बैठ बैठ क्या करें, अब घंटा भर लगता है, पौन घंटा लग रहा है चोटी बनाने में, तो क्या करते थे, गीत गाते थे। गीत का नाम क्या, कांगसियो। वैसे शादी के अवसर पर भी गाया जाता है, शादी के अवसर पर भी गाया जाता है। तो कांगसिया लिख लो। चोटी बनाते समय, जैसे दुल्हन की चोटी बनाई जा रही है उस समय भी गाते हैं। बाल गूंथते समय शादी के अवसर पर गाया जाने वाला गीत है कांगसियो। कांगसियो कैसा गीत है ये? श्रृंगार प्रधान गीत है। कैसा गीत है? श्रृंगार प्रधान गीत है, श्रृंगारित गीत है, श्रृंगार प्रधान गीत है। चोटी बनाना श्रृंगार करना है, तो कैसा गीत है? श्रृंगार प्रधान। फिर देखो कागो, कागो मतलब कागलो, कौआ की बात की जा रही। ये जो गीत है ये विरह प्रधान गीत है, विरह प्रधान, हाँ विरह, विरह प्रधान गीत है। कैसे विरह प्रधान है? पति गया हुआ है विदेश, पति गया हुआ है विदेश। अब ध्यान दिया होगा कि छत पे कौवा बैठता है तो कहते हैं कि कोई मेहमान आएगा, और कौवे के बोलने की आवाज भी चेंज होती है उससे, बहुत ही गहरा गहरा टाइप का बोलता है। एक तो तीखा बोलता है, एक तो तीखा तीखा बोलता है, और एक थोड़ी सी आवाज चेंज करके बोलता है, उसको कहते हैं कौवे का गहरा बोलना। इसका मतलब कोई न कोई मेहमान आएगा। ये संकेत है, ये गलत संकेत नहीं है, ये बिल्कुल सही है। तवा होता है ना, तवा, आजकल तो गैस वाला तवा हो गया है, पहले जो चूल्हे वाला तवा होता था, तवा हंसता था। अब ये तवा कैसे हंस रहा है? हंसता है ना, होता है क्या? लेकिन गैस में कार्बन नहीं निकलता है ना। हाँ, नीचे नीचे वो ये चिम चिम वो जैसे अंगारो टाइप का चमकता रहता है। इसका मतलब तवा हंस रहा है, इसका मतलब मेहमान आएंगे, इसका मतलब मेहमान आएंगे। ये संकेत होते थे कि तवा हंस रहा है, इसका मतलब मेहमान आएंगे। कौवा बोल रहा है, इसका मतलब मेहमान। अब एक पत्नी, पति विदेश गया हुआ है, है? कौवा आया और कौवे कहा कि मेरा पति आए तो उड़, जैसे उसने हाथ किया कौवा उड़ गया। इतने में सामने पति आता। अब ये कहानी है कि पत्नी आ, पहले तो हेल्दी थी, पति विदेश चला गया तो दुबली पतली हो गई विरह में।
अब इतनी दुबली पतली हो गई कि हाथ की चूड़ियां हैं वो यूं लटकने लग गई। अब कौआ को, कौए से कहा कि मेरा पति आए तो उड़, तो उसने यूं हाथ किया तो उसमें से कुछ चूड़ियां निकल करके कौए के गले में चली गई। ठीक है, ये कहानी है, ये साहित्य में भी है, ये महादेव वर्मा के साहित्य में ये ऐसा एक है, इसका एक छंद भी। और जैसे ही उसको पति आते हुए दिखा, वो इतनी मोटी हो गई कि हाथ में जो बची हुई चूड़ियां वो चटक गई, टूटी नहीं, चटक गई। ये ये साहित्य का क्या है, श्रृंगार है। तो ये कैसा गीत है? हा? वीर प्रधान गीत। कैसा है? वीर प्रधान। विदेश गए पति की को वापस बुलाने के लिए गाते। सुवटियो, सुवटियो यानी तोता, सुवटियो यानी तोता। कैसा गीत है ये? हा? वीर प्रधान गीत। विदेश गए पति को बुलाने के लिए, विदेश गए पति को बुलाने के लिए गाया जाता है। विदेश गए पति को बुलाने के लिए कौन सा गीत? सुवटियो। इसी प्रकार जैसे ये पक्षी हैं, ये पक्षी हैं, एक और हैं कुर्जा। कुर्जा भी गीत है, बहुत लोकप्रिय गीत है, हैं? सुनना कभी, अभी हो सके लास्ट में सुनाऊंगा कुछ गीतों को, याद रखना, मिल जाएंगे। तो कुर्जा, कुर्जा एक पक्षी है, ये भी एक पक्षी है। कागो, ध्यान रखना, ये जितने पक्षी वाले गीत है ना वो एक जगह होने चाहिए आप, या या उनको एक तरीके से व्यवस्थित कर लेना, पक्षियों वाले जितने भी गीत है। ठीक, तो कुर्जा, कुर्जा एक पक्षी है जिसको साइबेरियन सारस भी कहते हैं। बड़ा पक्षी होता है। अब इतना बड़ा, इतना बड़ा देखा है, इतना बड़ा होता है, इतना बड़ा होता है, उसकी जो पूरा शरीर और फिर गर्दन होकर के इतने बड़े तक होता है। देखा है यहाँ गजनेर उद्यान में जो तालाब है ना, वहां किनारे मिल जाएगा। सबसे ज्यादा कुर्जा को जो संरक्षण स्थल है वो।
फलोदी के पास एक जगह है खींचन, वहां है। फलोदी के पास एक जगह है खींचन गांव है, ठिकाना है पुराना, जोधपुर रियासत का है, वहां पर ये कुरजा, ये लिख लो, इंपॉर्टेंट है, पूछा हुआ प्रश्न है। कुरजा का संरक्षण स्थल, कुरजा का संरक्षण स्थल खींचन गांव में। सोरसन बारह में गोडाउन पक्षी है, गोडाउन पक्षी है वो, ना कि कुरजा है, गोडाउन पक्षी। कुरजा ये भी कैसा गीत है? विरह प्रधान गीत है, विरह प्रधान, पति के लिए गाया जाता है, विदेश में गए पति को वापस बुलाने के लिए गाया जाता है, विदेश में गए पति के लिए गाया जाता है। लड़की ससुराल होती है तब ये नहीं है, चिरमी है, चिरमी है। शादी होते ही लड़की ससुराल गई, पिताजी ने और बाबूसा ने कहा कि बेटी चिंता मत कर, हम दो दिन में आ जाएंगे, और वो आ नहीं पाए किसी आवश्यक काम, शादी है, शादी के बाद टेंट वेंट सारे काम संभालने पड़ते हैं, तो वो आ नहीं पाई, तो वो फिर उसकी याद में चिरमी गाती है। उधर मिलेगी, मेवाड़ हाड़ौती क्षेत्र में ज़्यादा प्रचलित है, पूर्वी राजस्थान ज़्यादा प्रचलित, इधर भी है लेकिन पूर्वी राजस्थान का पॉपुलर गीत है। चिरमी एक झाड़ी होती है, चिरमी एक झाड़ी होती है, देखिए नहीं देखिए, इतनी सी झाड़ी होती है। सिंचित क्षेत्र में जहाँ पानी की नालियाँ चलती हैं, नालियाँ जो होती है ना, पानी के जो जो वाड़ी बोलते हैं, जहाँ पर खेत की सिंचाई होती है, उसके आसपास खरपतवार के रूप में उग जाती है। छोटे छोटे दाने लगते हैं, हल्के हल्के नीले रंग के, लाल रंग के भी होते हैं, खट्टे खट्टे से होते हैं, बच्चे खाते हैं उनको, मैंने भी खाए हैं। छोटी सी चिरमी में छोटे छोटे, उसके अंदर छोटे छोटे बीज निकलते हैं, जैसे अंजीर में दाने निकलते हैं ना, वैसे वैसे छोटे छोटे दाने निकलते हैं। खाइए किसी ने? नहीं खाए, खट्टे खट्टे होते हैं, पकने के बाद हम तो तोड़ तोड़ के खा लेते हैं। वो एक अलग है। तो कुरजा कैसा गीत है? विरह प्रधान गीत, विरह प्रधान गीत है। जोराव या जोरावा, ये बहुत इंपॉर्टेंट गीत है। ये गीत इतना महत्वपूर्ण नहीं है जितना इसका एरिया महत्वपूर्ण है। पूछा हुआ प्रश्न है, झोराव या झोरावा गीत कौन से क्षेत्र में गाया जाता है? याद है किसी को? है? मारवाड़ में, जैसलमेर में। लिख लो, जैसलमेर का लोकप्रिय गीत है ये। कौन गाते हैं? जैसलमेर के जो भील गाते हैं। जैसलमेर भील बहुत मिल जाएंगे आप। जैसलमेर के भील गाते हैं। वियोग प्रधान गीत है ये भी। वियोग मतलब विरह प्रधान गीत है, विरह प्रधान गीत है ये। जोरावा जैसलमेर का, जैसलमेर का है मुख्य। जाति पूछ ले तो भील, वरना जैसलमेर। इंपॉर्टेंट है ये ध्यान। बिछुड़ो नाम सुना है या नहीं सुना? बिच्छू होता है ना, ये भी क्षेत्रीय लोकगीत है। जैसे कुरजा राजस्थान का है, झोराव कैसा गीत है? क्षेत्रीय लोकगीत है। ये भी कैसा गीत है? क्षेत्रीय। कहाँ का? हाड़ौती का क्षेत्रीय लोकगीत है, रीजनल फोक सॉन्ग है, लोकगीत। बिच्छू देखा है? बिच्छू काटा है किसी को? बिच्छू ने डंक मारा कभी? किसी को नहीं मारा डंक है? छोटा बिच्छू, बड़ा बड़ा बिच्छू तो भगवान करे ना काटे। एक बड़ा बिच्छू होता है काले रंग का, बहुत खतरनाक होता है, बस मारने जितनी देरी है सीधा। तो ऐसे ही किसी पति को बिच्छू ने डंक मार दिया, सॉरी पत्नी को, पत्नी खेत में काम कर रही थी, नॉर्मल चीजें हैं गांव में काम करते वक्त बिच्छू का डंक मारना, ये वो तुरंत इलाज रखते हैं अपने पास। एक बिच्छू बेल होती है, बिच्छू बे, है? बिच्छू बेल, हाँ, वो बटी हम बिच्छू बेल बोलते हैं, बिच्छू बेल होती है, छोटे छोटे फूल लगते हैं उसके लाल कलर के, छोटी छोटी पत्तियां होती हैं, वो तैयार रखते हैं, वो करते हैं, उसको घिसते हैं, उसको घिस करके उसके ऊपर लगा देते हैं जहाँ डंक मारा है। कह रहे हैं कि वो धीरे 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 वो जहर है खींच लेती है, जो भी है। लेकिन ये पति बड़ा बदमाश था, उसने वो बिच्छू बेल लगाई नहीं और पत्नी मरणासन हो गई। पत्नी क्या हो गई? मरणासन हो गई। पति बड़ा दुखी, पत्नी मर रही है, है? तो पत्नी ने कहा तुम चिंता मत कर, तू तुरंत बारिया हो जाने दे, उसके बाद दूसरे ब्याह कर ली। ये बिछुड़ा है, समझ गए? लिख लो। बिच्छू दंश से, बिच्छू दंश से मरणासन पत्नी के द्वारा गाया जाता है। बिच्छू दंश से मरणासन पत्नी के द्वारा गाया जाता है। बिच्छू दंश से मरणासन पत्नी के द्वारा गाया जाता है। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, ध्यान रखना। कौन सा? बिच्छूड़ो। जैसे अपन ने किया था पावना, किया था, हम्म, पीटना, एक बन्ना बन्नी होता है, होता है ना, ये तो गाते ही हो। एक कामन होता है, बन्ना बन्नी नहीं गाते क्या? आजकल थोड़ा हिंदी वाले गाने आ गए, बनाओ थाने फिल्म दिखाने ले जासा, है? कोल्ड ड्रिंक बैठे पीसा, गाते नहीं है, है? सुने ही नहीं ना, तो जाते ही नहीं हो ना। जाया करो, जाया करो, शादी में इस प्रकार प्रोग्राम में जाया करो, कुछ नहीं होगा, मनोरंजन होगा, थोड़ी अच्छी फीलिंग आएगी, अच्छे अच्छे संवेग आएंगे, टेस्ट चेंज हो जाएगा, महिलाओं विशेषकर लड़कियों के लिए। कि शादी में हमारा क्या काम है, गीत गाएंगे तो हम क्या करेंगे। अगर बुलावा आया है तो जाओ, बुलावा समझते हो ना, हाँ, जाना चाहिए, उससे आपका <clears throat> सांस्कृतिक ज्ञान बढ़ेगा। अभी ये अगर गीत गाए हुए होते तो टॉपिक आसानी से समझ में आता, नहीं आता। बन्ना बन ये पावना, ये दोनों गीत जरूरी नहीं है कि शादी के पे गाए कभी भी। जब पावना पहली बार आ रहे हैं, जब पावना शादी के बाद या जब भी पावना जवाई जब आएंगे तो एक गानों की एक सीरीज चलती है। घर में जब प्रवेश हुए, भवन में आके हॉल में आके बैठे तो अलग गाना, नहाने के बाद अलग गाना, खाना खाने से पहले अलग गाना, खाना खा रहे हैं अलग गाना, खाना खा लिया अलग गाना, आप कंवर साहब गए हैं सोने के लिए अलग गाना, हर जगह अलग अलग गाने।
लेकिन वो कंवर साहब वास्तव में कंवर साहब के लायक थे, इन गानों के लायक थे वो, इसलिए गाए जाते थे। आज तो कंवर साहब चलते चलते ही कि चलो सासू जी से मिलके आ जाते हैं। पहले जवाई जाता था ना तो दस दस दिन ससुराल में रुकता था, पंद्रह पंद्रह दिन रुकते थे वो, क्योंकि ससुराल दूर होता था, पीछे वाली गली में नहीं होता था, पीछे वाली गली में नहीं होता था। मेरे पिताजी जब ससुराल, अब तो कम ही जाते हैं, लेकिन पहले जाते थे, दस दस दिन पंद्रह पंद्रह दिन वहीं रुकते थे, लेकिन आते दो तीन साल में एक बार ही थे। और अब तो दिन में दो तीन बार चले आते हैं। हैं, कहीं काम पे कर रहे हैं, पास में ही है आपका ऑफिस और ससुराल नजदीक है, चलो चाय पी के आ जाते हैं, सासू जी चाय बना दो, तो फिर वैल्यू कहाँ जाएंगे, वो बार बार गीत गाएंगे क्या, बनाओ तो हैं कैसे गाएंगे, तो नहीं होता है वो। तो ये जो रिश्ते हैं ना बड़े अजीब से हो गए। पहले थी, पहले गांव में जवाई आता था ना तो पूरे गांव के लोग इकट्ठे होते कि पावना आए हैं, फलाना के घर में पावना आए, सारे इकट्ठे होते थे। जवाई को एक मिनट भी अकेला नहीं छोड़ा जाता था, सब दिन उनके पास कोई न कोई बैठे रहते थे। और आज जवाई है ही नहीं, कहाँ है जवाई, बेटा बन गया है, सासू माँ का बेटा जवाई है। हाँ। जवाई जवाई होता है, ठीक है, वो बेटे की भूमिका निभाता है, लेकिन जवाई अलग हैसियत है, बेटे की अलग औकात है। बेटे की औकात ही तो होती है, हैसियत किसकी होती है, जवाई की होती है। अब बन्ना बन्नी कब गाते हैं? शादी के अवसर पर गाते हैं, कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं। ये इंपॉर्टेंट है कामण। ये जब बींद बन गए, पीटी हो गई है, घी जो भी घी चढ़ता है, तेल चढ़ता है, क्या चढ़ता है? तेल चढ़ता है, घी नहीं चढ़ता है, ध्यान रखना, तेल चढ़ता है। तेल चढ़ाने के बाद, तेल चढ़ाने का मतलब क्या है? हैं? पीठी होती है। पीठी के बाद नहाया जाता है, अगर नहीं नहाया जाए तो वो चांडाल की श्रेणी में आ जाता है। हाँ, पीठी यानी तेल चढ़ा है, तेल की मालिश हुई है, हल्दी वगैरह चंदन मिला करके उसका, उसके बाद नहाया जाता है उसको। नहीं नहाए, जब तो नहीं नहाएगा वो चांडाल की श्रेणी में है, शुद्ध नहीं है वो। तो ये शादी जब तेल चढ़ जाता है तो भूत प्रेत या इसको जो आसुरी शक्तियां का प्रभाव जल्दी होता है उनके ऊपर, इसीलिए बाहर नहीं जाने देते। जाते हैं तो हाथ में क्या रखता है? कटार होती है, कटार रखते हैं, वो इसीलिए होती है। पहले एक अलग उद्देश्य था, पहले क्या बड़े दूल्हा होता था तो अपहरण हो जाता था उसका। हाँ, दूल्हे को उठा के ले गए, हाँ दूल्हा बढ़िया है तो बाप चाहता कि तो मेरी बेटी के लिए ठीक रहेगा, अच्छा दूल्हा है, उठा के ले गए, बैठ जा।
इसीलिए भी था वो, इसीलिए भी होता था। साथ में एक विनायक क्यों रहते हो, विनायक मतलब हाँ अभी लेकिन अब इतना टाइम कहाँ है, पहले एक पल भी नहीं, वो लेटरिन जा रहा है तो भी बाहर खड़ा, गेट के ऊपर खड़ा है। हाँ अरे मैंने तो ये, मैं तो अभी 25 साल हुए यहाँ आया हूँ, इससे पहले ग्रामीण संस्कृति से पूरा एकदम प्योर ठेठ गांव ग्रामीण अंचल में रहा हुआ हूँ और देखा है मैंने। मैं विनायक नहीं, ये शौक नहीं था, मैं तो केवल घूमना फिरना ये शौक था। विनायक बनने बनने, विनायक का मतलब है आप बंद गए, सुपारी की डब्बी लेके साथ साथ में घूमते रहो, हाँ वह वो काम नहीं करना है। तो वो अब वो विनायक बेचारा दुखी हो जाता था, पंद्रह पंद्रह दिन तक उसके साथ रहना है, क्योंकि पाठ पंद्रह दिन के बैठाते थे, अब पांच दिन के। कुछ शादी है तो सुबह पाठ बैठाए और शाम को फेरा। अरे मैं क्यों ऐसे ऐसी सीधी कोर्ट मैरिज कर लेते, क्यों फालतू ताम जाम किया, सारी व्यवस्था कर रहे हैं और पाठ सुबह दो घंटे बाद विनायक जी, विनायक जी ले आए पहले, फिर पाठ बैठा दिया, फिर जनेऊ पहना दी और फिर शाम को शादी। तो कामन क्या है लिख लो, दूल्हे दुल्हन को जादू टोनों से बचाने के लिए गाया जाता है। दूल्हे दुल्हन को जादू टोनों से बचाने के लिए बुलाया जाता है। कौन सा गीत? कामण। कामण का मतलब क्या है? जादू टोने। कामण का अर्थ जादू टोने है। इंडोनी नाम सुना होगा, इंडोनी मारे सवा लाख री लूर गम गई इंडोनी, नहीं सुना गीत? लूर इंडोनी होती है। अब आपको नहीं पता इंडोनी, इंडोनी उन गांव के लोगों को पता है जो कभी पानी लेके आए हैं। इंडोनी वही होते हैं, जैसे भागवत कोई कथा हो रही है <coughs> उसमें कलश लेके आ रहे हैं, कोई फंक्शन हो रहा है, कोई धार्मिक जुलूस है, धार्मिक प्रोग्राम है, कलश का जहाँ भी प्रोग्राम होगा <coughs> उसके नीचे जो लिखा जाता है गोल घेरा का इसका बना होता है, कपड़े का बना हुआ होता है, उसको क्या कहते हैं? इडोनी बोलते हैं। पहले इडोनी दहेज में दी जाती थी। श्रृंगार प्रधान भी है इडोनी, श्रृंगारित होती है। बहुत सारी इडोनी को आपस में जोड़कर झूमर बना करके अलमारी के ऊपर, कांच के ऊपर, गेट के ऊपर लटकाई जाती। इसकी, इसके चारों तरफ छोटी छोटी लटकन होती थी। क्या होती थी? लटकन होती थी, और एक लटकन लंबी होती थी। ये क्या कहलाती है? लूर। वैसे लूर चारों तरफ है, ये ये लूर, इन सबको लूर ही कहते हैं। लूर मतलब गोल, जैसे घूमर था, घूमर का एक रूप था ना लूर, भूल गए? घूमर का एक रूप था लूर। लूर का मतलब गोल घेरा से है, गोल घेरे से, लेकिन लूर मुख्य रूप से इसको कहते हैं। कितने लाख की है ये? सवा लाख की है। ठीक है, श्रृंगार प्रधान गीत है ये, श्रृंगार प्रधान गीत है। कैसा है? श्रृंगारित गीत है, श्रृंगार प्रधान गीत है। शेखावाटी क्षेत्र में ज्यादा पॉपुलर है, शेखावाटी क्षेत्र में ज्यादा प्रचलित है। कहां का प्रसिद्ध है? शेखावाटी क्षेत्र में। नहीं दिख रहा है? ये दिख रहा है? ये भी नहीं दिख रहा है। तो इंडोनी मर्जी है जब गालो। ये पर्पल कौन सा होता है? ये वाला, ये ये पर्पल है, दिख रहा है? हाँ? अरे दिख रहा है ना? तो हाँ, कि इडोनी कब गाते हैं? जब इडोनी गम जाती है तभी तो गाते हैं। इडोनी खो जाती है, क्यों गम गई? तो भाई ऐसा क्या था? लूर उसके सवा लाख की थी, लूर महंगी थी। सवा लाख के मतलब यूं नहीं है कि सोने चांदी हीरे जवाहरात लटक रहे थे, लेकिन उसका महत्व है। मूमल, ये प्रश्न बहुत ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मूमल, मूमल श्रृंगार प्रधान गीत है। कैसा गीत है? श्रृंगार प्रधान है। श्रृंगार प्रधान मतलब हाँ, क्या कहते हैं, श्रृंगारित गीत है। यानी इसमें आ, नखशिख वर्णन होता है, महिला की सुंदरता का वर्णन, मूमल की सुंदरता का नख से लेकर के सिख तक की सुंदर, सिख यानी चोटी तक, सिर तक, चोटी तक, जहां चोटी है वहां तक सिख।
शीर्ष तक, यानी इसमें ये इंपॉर्टेंट बहुत है, ध्यान रखना कि किसमें नख सिख वर्णन होता है, किस लोकगीत में नख सिख वर्णन होता है, किसमें होता है? मूमल में, मूमल में होता है। कहाँ गाया जाता है? जैसलमेर एरिया में, यानी पश्चिमी मरुस्थल मरु प्रदेश में। वैसे सभी जगह है ये, शेखावाटी में भी गाया जाता है ये। वो, वो है उसका ऊंट का जो श्रृंगार होता है ना, गोरबंद, गोरबंद है वहां का, वो सिरोही का है, गोरबंद नखराड़ो सुना है ना, वो, वो, वो है, वो सिरोही का है। जैसे एक ढोला मारू है, ढोला मारू सिरोही का भी है और शेखावाटी का भी। तो ये कैसा गीत है? श्रृंगार प्रधान गीत है। कैसा गीत है? श्रृंगार प्रधान। आ सकता है, इंपॉर्टेंट डाल देना इसको, इंपॉर्टेंट डाल देना, कुर्ज, कुर्जा को डाल देना। मूमल कहाँ की राजकुमारी थी? लोद्रवा की, लोद्रवा की राजकुमारी। इसकी आ, कुछ मैं एक क्लास लूंगा जिसमें राजस्थान की जितनी भी लोक कथाएं हैं ना, लोक कथाएं, पॉपुलर लोक कथाएं हैं, उनके कभी कभी वहां से प्रश्न आ जाता है और कुछ एग्जाम के तो सिलेबस में दे रखा भी होता है लोक कथाएं, जिसमें मूमल महेंद्र की, ढोला मारू की कथा, आ, एक जसमा ओडण, ओड होते हैं ना ओड, जसमा ओडण की कथा, इनकी कोई पांच छह कथाएं हैं, उनकी कहानियां हैं कि कैसे कैसे पॉपुलर हुए थे उनके। काजलियो यानी काजल, श्रृंगार प्रधान गीत है ये, श्रृंगार प्रधान गीत है। वो नहीं है तने काजलियो बना दूं तने नैना में बसा दूं, वो गाना नहीं है ये, ठीक है, बना वैसा ही है लेकिन ये अलग गीत है। ये शादी के अवसर पर गाया जाता है विशेषकर, जब बारात रवाना होती है ना, बारात निकासी के दौरान गाते हैं ना, कब गाते हैं? मतलब तुम क्या किस टाइप के लोग? नहीं, कईयों को पता नहीं है। हमें तो बस बैग लेके रवाना हो गए, जा शाम को जिमेंगे, खाएंगे, मजे करेंगे। हैं? काजल निकालते ही नहीं है। दूल्हे की भाभी, भाभी नहीं है तो काकी निकालती है, वो, वो अलग है, वो झिलमिल आरती वो अलग है। वो आरती होती है, नहीं देखा कभी? हाँ, जिसको झिलमिल आरती भी कहते हैं, झिलमिलारी आरती भी कहते हैं, वो अलग है। ये, ये वो आपकी भी लोकल प्रथाएं हैं, आपकी खुद की पर्सनल है। मैं मैं जो प्रथाएं बता रहा हूँ वो सार्वभौमिक प्रथाएं, सार्वभौमिक परंपराएं बता रहा हूँ, किसी एक जाति विशेष में नहीं है, जाति विशेष में। <coughs> तो काजलियो यानी बारात निकासी के समय दूल्हे को काजल निकालते समय गाते हैं। बारात निकासी के समय कौन निकालता है काजल? या तो भाभी निकाल दी, या कौन निकालेंगे? काकिसा निकालेंगे। चाची नहीं, काकिसा। चाची और काकिसा में अंतर हो जाता है। चाची कोई भी हो सकती है, चाची कोई भी हो सकती है, काकिसा वही होगी जो वास्तव में काकिसा के लायक है। ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट है ये। श्रृंगार प्रधान जितने भी गीत हैं उनको आप एक अलग समूह बना देना टॉपिक खत्म होने के बाद। ये श्रृंगार प्रधान गीत हैं, ये ये पक्षियों के गीत हैं, ये विरह गीत हैं, तीन कैटेगरी बना देना, प्रश्न आ जाएगा, इससे प्रश्न बाहर नहीं जाएगा। कैटेगरी बना देना सबकी। हाँ सुना है? नहीं सुना? ओड़ू याद आती है, याद आना, ओड़ू मतलब याद आना। एक गीत है ऐसा ही कि ऐसा, सुपना, रातोड़ी सूती ने भंवर आयो रे जंजाल, ये गाना है एक सुपना गीत है। सपना, रात को सपना आया और भंवर सपने में आए, भंवर मतलब पति, पति सपने में आया और अचानक जंजाल, जंजाल समझते हो ना, मतलब अलग सी उलझन हुई और उठ गया, उठ गई वो। तो वो गीत कौन सा है? सुपना है। ये क्या है? ओड़ू है। एक ऐसा का ऐसा गीत है हिचकी, ये भी क्या है? वीर प्रधान। ये क्या है? वीर प्रधान। ये क्या है? वीर प्रधान। तीनों वीर प्रधान है। ओड़ू गाना नहीं सुना? हिचकी गाना नहीं सुना कभी? हिचकी सुना है ना? आवे हिचकी ओ भंवर माने आवे हिचकी मारा आली जो, ऐसा कुछ कथन है और फिर वो पूरा गीत है। नहीं सुना कभी?
सुन लिया करो थोड़े थोड़े, ये, ये कम से कम रोज नहीं तो एक बार इनको सारों को सुन लेना, याद हो जाएंगे, वरना ये याद नहीं होंगे। ये याद उसी व्यक्ति होंगे जिसने इन गानों के साथ जिया है, वो ही इसको याद करेगा, या उससे जुड़ा हुआ है, या उससे जुड़ा हुआ है तो याद हो जाएंगे, या देखे हुए हैं या सुने हुए हैं। तो ये तीनों क्या है? ओड़ू याद आती है तब, सुपना ये भी याद आती है तब, और हिचकी, कहते हैं हिचकी आती है तब कुछ याद आती है। और विज्ञान कहता है कि जो डायफ्राम होता है वो ऊपर आ जाता है और ऑक्सीजन सर्कुलेशन थोड़ा सा गड़बड़ हो जाता है, उसकी वजह से हिचकी आती है। और फिर हम पानी पीते हैं, पानी पीते ही वो कहते हैं कि नीचे चला जाता है, उसकी वजह से हिचकी बंद हो जाती है। ध्यान भंग करवा दो तो भी हिचकी, तो ये ध्यान भंग ही तो हो रहा है। जैसे हिचकी आई और भंवर को याद किया और ध्यान क्या हो गया, भंग हो गया और हिचकी खत्म हो गई। ये तीनों कैसे गीत हैं? विरह प्रधान गीत। पपैयो पक्षी होता है, पपैयो पक्षी होता है, कैसा? कोयल जैसा। कोयल तो देखी होगी, कौए जैसी होती है। कौआ और कोयल की लड़ाई अनादिकाल से चली आ रही है, जैसे सृष्टि प्रारंभ हुई तब से। कोयल के बच्चे और कोयल मतलब कौए की पत्नी की डिलीवरी और कोयल की डिलीवरी एक ही समय होती है, मतलब बच्चे अंडे एक ही टाइम में देते हैं। और वो पता ही है कौआ को कोयल कैसे बेवकूफ बनाती है, नहीं पता? कौए का घोंसला, अब कौआ बड़ा बदमाश होता है, वो कोयल के अंडों को रहने नहीं देता है, वो फोड़ देता है अंडों। जैसे पता चला कि कोयल का घोंसला है, जाएगा कोयल इधर उधर जाएगी, जाके फोड़ देगा। अब कोयल क्या करती है, कौए के घोंसले में जाएगी, कौआ का घोंसला है, जो भी तीन चार अंडे हैं वो क्या करेगी, इन अंडों को साइड में कर देगी और ये अंडे यहाँ रख लेगी। कौआ के गले चार से छः कैसे हो गए, चार से छः कैसे हो गए, तो जो साइड में पड़े हैं उनको नीचे गिरा देगा, दो को या एक को, जो भी एक्स्ट्रा अंडा आया उसको एक। अब ये अंडे पके, बच्चा बाहर आया, कौवा उसको पाल पोस के बड़ा कर रहा है, कौवा समझ रहा है कि ये कौवा है। जैसे ही वो बच्चे बोलने शुरू होंगे तो कोयल तो अपने आवाज में बोलेगी बोलेगी, फिर वो उस कौवे और कोयल की लड़ाई शुरू हो जाती। ये मैंने अपनी आंखों से देखा है, होते हुए देखा कि ये कैसे कैसे हो रहा है। कभी कौवे और इधर जाओ वहाँ पे हरसोला तालाब है ना, वहाँ इस प्रकार की घटनाएं अगर रेगुलर जा रहे हो तो मिल जाएगी आप। वहाँ कौवे भी है और कोयल भी मिल जाएगी। घना थोड़ा सा हरा भरा एरिया होता है वहाँ होता है। तो पपैयो क्या होता है, कब गाते हैं पपैया? कब पपैया भी एक पक्षी होता है कोयल जैसा, कब बोलेगा? सावन में बोलेगा। प्रेमी अपने प्रेमिका को कहते हैं कि आजा अपन पार्क में बैठकर बातें करते हैं। आज भी करते हैं पब्लिक पार्क में बैठ करके, वैसी बातें करते थे। कब? सावन में। लेकिन वो मना कर देता है आदमी, वो मना कर देगा ना मेरी सगाई। ये यहाँ थोड़ा सा अलग टाइप का मैटर है, ये वो वाला मैटर है, कौन सा वाला समझ गए होंगे ना, या बताऊं खोल के, समझ गए ना कौन सा ट्रायंगल है? हाँ, तो इसमें वो प्रेमिका बुलाती है प्रेमी को कि आजा अपन बैठ के बात करें। प्रेमिका का ना मेरी सगाई हो रखी है और अगले महीने मारो ब्याह है, तब वो गाती है पपैया। तो लिख लो, प्रेमिका <coughs> प्रेमिका के द्वारा प्रेमी को मिलने के लिए बुलाने हेतु गाया जाता है, मिलने के लिए बुलाने के लिए गाया जाता है। कौन सा? पपैयो। हाँ गाते हैं। गणगौर कब आती है? चैत्र में, उस समय भी गाते हैं, लेकिन परंपरागत रूप से नहीं गाएंगे क्योंकि उस समय गणगौर के गीत बहुत सारे हैं। गणगौर का गीत आता है? नहीं, गणगौर गीत में नहीं आता है। हाँ तो नहीं नहीं, ये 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 अलग गीत है। ये जो बाग में पपैये बोले मैं जाने कौन आए, वो अलग गीत है। ये ये इसका ये गीत नहीं है, ये नहीं है। वो नाम पपैयो है, वो पपैयो नहीं है। ये बहुत इंपॉर्टेंट गीत है, नोट कर लेना, आ सकता है। प्रेम प्रधान गीत है, मेवाड़ में प्रचलित हैं। मेवाड़ के भील भीलनियां गाते हैं इसको। हम सीडो मेवाड़ में भीलों द्वारा गाया जाता है।
मेवाड़ में भीलों द्वारा गाया जाता, भील भीलनी के द्वारा। कौन सा? हमसीडो। ठीक है, एक देखो एक प्रश्न आया हुआ है एक बार, आ, लालर और बिछिया। अब देखो ये, ये गीत अगर आपने नहीं पढ़ा है तो आप गलत करोगे इसको। तीनों एक ही हैं, तीनों अलग हैं, तीनों एक ही हैं। आप अगर नहीं पढ़ा तो 100% आप गलत करोगे। और गलत कहाँ, किसको देख के करोगे पता है? बिछिया को देखकर गलत करोगे। ये तो बिछुड़ी है क्या? क्या है? बिछुड़ी होती है ना, बिछुड़ी पैरों में जो पहनते हैं, हाँ ये तो बिछुड़ी है, ये तो सारे आभूषण हैं और ऑप्शन में आभूषण भी होगा। ये आभूषण नहीं है, ये मेवाड़ के पहाड़ी क्षेत्रों के लोकगीत हैं, लोकगीत हैं, मेवाड़ के पहाड़ी क्षेत्र के लोकगीत हैं, पहाड़ी क्षेत्र के लोकगीत हैं। ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। मुम्मल, हमसीडो, जोराव, पटेलिया, ये लालर बिछिया, पटेलिया, गोरबंद और ढोला मारू। ढोला मारू सबको पता है कि ढोला मारू, लेकिन ढोला मारू का एरिया महत्वपूर्ण है, कहाँ, कहाँ पे गाया जाता है ये, तो ये ध्यान रखना। कहाँ के हैं ये? मेवाड़ के हैं। या तो ऑप्शन है मेवाड़ होगा, या मेवाड़ के पहाड़ी क्षेत्र होगा, या राजस्थान का पहाड़ी क्षेत्र होगा, लेकिन ऑप्शन एग्जैक्ट होगा वो मेवाड़ का पहाड़ी क्षेत्र में हो। मेवाड़ में पहाड़ी ही है ज्यादातर, भील बाहुल्य क्षेत्र में, हाँ, आदिवासी बाहुल्य क्षेत्र में। ये तो पता ही है, सबको पता है। आप में से किसी को पता नहीं हो तो बता दो। नहीं पता? लो चलो, एक तो है कि इसको पता नहीं है। मायरा नहीं पता। लड़की की शादी होती है तो लड़के के, लड़की के जो मामा जी हैं, लड़की के जो नाना जी हैं, वो उपहार लेके आते हैं अपनी भांजी के लिए, अपनी बेटी के लिए। उसको मायरा बोलते हैं। उसको क्या बोलते हैं? मायरा। अनिवार्य होता है ये उपहार, ऐच्छिक नहीं है, अनिवार्य है ये।
श्रद्धा अनुसार, जैसी आपकी कैपेसिटी है उसके अनुसार, उसको क्या बोलते हैं? इसको भात भी बोल देते हैं, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। मामेरा भी बोलते हैं, बिल्कुल। वास्तव मारवाड़ में तो यही नाम प्रचलित है, मामेरा। मारवाड़ में यही मायरा तो बहुत कम लोग कहते हैं कहते हैं, लेकिन मामेरा बोलते हैं। भांजी के लिए, बहन के लिए मामा की तरफ से होता है ये, मामा की तरफ से होता है, नाना की तरफ से नहीं, मामा का होता है मायरा। ये बहुत, ये भी महत्वपूर्ण है। गोरबंद, अभी ये किसी एग्जाम में आया भी था ये गोरबंद। और एक पिलान होता है, पिलान होता है, ये भी आया था अभी ग्राम सेवक के पेपर में आया था पिलान, नहीं पता आया हुआ प्रश्न। ऊंट होता है ना, कैमल, ऊंट के ऊपर जो बैठने का जो इस टाइप का जो मचान जो होता है जिसके ऊपर आप बैठते हो उसको पिलान बोलते हैं। ऊंट के ऊपर का जो सीट होती है जिसमें आप बैठते हो, नहीं अलग अलग है। और जो ऊंट की गर्दन पर झूमर झेले लटकन वगैरह लगी होती है पूरे लास्ट शुरू गर्दन से लेकर के लास्ट पूंछ तक, उसको गोर गोरबंद बोलते हैं। क्या बोलते हैं? गोरबंद। ऊंट का आभूषण भी है ये, ऊंट का आभूषण भी है और गीत भी है ये गोरबंद नखरालो। कहाँ का प्रसिद्ध है? सिरोही का। देख लो सिरोही पश्चिमी राजस्थान वैसे पूरे में है, सिरोही और शेखावाटी क्षेत्र में, सिरोही और शेखावाटी क्षेत्र का <clears throat> लोकप्रिय है ऊंट का आभूषण और एक लोक गीत है गोरबंद नखरालो। प्रश्न आ जाए निम्नलिखित में से कौन नखराला है, तो ऑप्शन में देवरिया नहीं होगा। नख देवरिया भी नखरा है नहीं, नहीं है। मारो नखरालो देवरियो गाना नहीं सुना कभी?
भाभी पर जादू कर गयो। आजकल देवर के पास टाइम नहीं है, नहीं वैसी सहानुभूतिपूर्ण भाभियां रही है, देवर हुई तो घरे हुई आप रहे नहीं होता है? हाँ होता है। पहले रिश्तों में प्रगाढ़ता थी, गहराई थी, आज औपचारिकता है, डिस्पोजल की तरह है। डिस्पोजल होते हैं ना रिश्ते, क्या हो गए? डिस्पोजल हो गए, यूज किया फेंक दिया। पंछीड़ा कभी नहीं पूछा, कभी नहीं पूछा। हाँ कोई छोटे बड़े छोटे एग्जाम में पूछा जा सकता है। आ, ये हाई कोर्ट का LDC, LDC पद छोटा नहीं है, एग्जाम का लेवल सामान्य लेवल होता है। पंछीड़ा ये जो गीत है ये किसने लिखा? माणिकलाल वर्मा के द्वारा प्रजामंडल आंदोलन के दौरान लिखा गया था। गाया भी था तो उन्होंने गाया, लिखा और गाया। माणिकलाल वर्मा के द्वारा प्रजामंडल आंदोलन के दौरान गाया था, लिखा गया था और गाया गया था प्रजामंडल आंदोलन के दौरान। इस गीत के द्वारा उन्होंने आ, साइकिल पे यात्रा करते समय पूरा मेवाड़, शाहपुरा क्षेत्र मेवाड़ का भ्रमण किया और फिर लोगों को जागरूक किया। वहाँ से फिर उसको प्रजामंडल की, उसी दौरान प्रजामंडल की स्थापना हुई थी। प्रजामंडल करेंगे उस दौरान करेंगे। तो इसके गीत के रचयिता कौन है? माणिकलाल वर्मा है, माणिकलाल वर्मा है। चिरमी नाम सुना है चिरमी का? चिरमी एक पौधा होता है, चिरमी एक पौधा होता है। कैसा गीत है? विरह प्रधान। किस टाइप का विरह है? बेटी अपने पिताजी की याद में, याद में बैठी हुई गाती है। पहला जो होता है ना, पहले फेरे में, पहला फेरा समझते हो ना, ये होता है ना, आना, पग फेरा, अलाना फेरा, ये अलग अलग फेरे हैं। आ, एक और हैं जो ऊपर परंपराएं करेंगे उस दौरान करेंगे कि बच्चे के जन्म के बाद पहली बार जब ससुराल जाती हैं तो उस अवसर को क्या कहते हैं?
शादी के बाद जाती है, शादी के फेरों के बाद जाती है उसको क्या कहते हैं? फिर वापस आकर फिर फर्स्ट टाइम यानी फेरों के बाद फर्स्ट टाइम के बाद जाती है उसको क्या कहते हैं? सबके अवसर, अवसर के नाम है, पूछे हुए प्रश्न भी है। तो ये परंपराओं में करेंगे। तो ये क्या होता है, आ, शादी के बाद पिताजी की याद में गाया जाता है कि लेने नहीं आए अभी तक, दो दिन हो गए, पिताजी की याद में गाया जाता है। दारूड़ी ये लोक प्रचलन में नहीं था, आम लोग नहीं गाते थे क्योंकि आम लोग दारू कम पीते थे। तो कौन पीते थे दारू? हवेलियों में गाया जाता था। कहाँ गाते थे? हवेलियों में। शाम को महफिलें शाम होती थी ठाकुरों के वहाँ, राज दरबार लगता था। एक साइड में पूरा पंडाल लगा हुआ है, जागीरदार जमींदार सामंत वगैरह बैठे हैं, राजा बैठे हैं और दारू के जाम चल रहे हैं। साइड में एक पर्दा लगा होता था, साइड में एक पर्दा लगा होता था, वहां पर गायक जो महिलाएं होती थी वो गीत गाती थी, उसको क्या कहते थे? दारूड़े कहते। हवेली गीत है एक तरह से। क्या है? हवेली गीत। वैसे हवेली गीत आ, श्री श्रीनाथ जी के जो मंदिर होते हैं वहां पर भी हवेली गीत गाए जाते हैं। तो ये दोनों थोड़ा सा अंतर करना, दोनों हवेली गीत की श्रेणी में आते हैं, लेकिन ये राज दरबार में राजाओं के वहां सामंतों के वहां गाते हैं। कौन सा? दारूड़ी। और ये आ, हवेली गीत लिख लो अलग से एक और हवेली गीत श्रीनाथ जी के मंदिरों में, श्रीनाथ जी के मंदिरों में गाया जाता है। श्रीनाथ जी के मंदिरों में गाया जाता है। हवेली नाथ द्वारा में प्रचलित है। कौन सा गीत? <coughs> हवेली गीत। हवेलिया नहीं, हवेली गीत। जो श्रीनाथ जी के मंदिर है उनको हवेली भी कहते हैं। श्रीनाथ जी के मंदिरों को हवेली कहते हैं।
हाँ हाँ, लेकिन जब प्रश्न आ जाए ना हवेली गीत, तो श्रीनाथ जी के मंदिरों में गाए जाने वाले वही होंगे। आप जो दारूड़ी हैं उसको हवेली गीत कहते थे, वो गीत हवेली है। ढोला मारू सही लिखा है, गलत लिखा है? जब भी ढ से शुरू होने वाला कोई शब्द है उसे बिंदी नहीं लगेगी, ध्यान रखना। कभी भी एक प्रश्न आ, आ जाता है ऐसा शब्द शुद्धि वाला, जो भी इससे कोई शब्द शुरू हो रहा है, किससे, ढ से, तो उसमें बिंदी नहीं लगेगी, चाहे डमडम है, चाहे ढोलक है, चाहे ढक्कन है, ढ से कोई भी शुरू हो, कोई भी शुरू होगा बिंदी नहीं लगेगी। सेकंड में लग सकती है बिंदी, सेकंड में लग सकती है, फर्स्ट ढ में बिंदी नहीं लगेगी, ध्यान रखना। ढोला मारू कैसा गीत है? हैं? विरह गीत है या प्रेम प्रधान गीत है? विरह गीत है, विरह गीत है, क्योंकि ढोला मारू मिले ही नहीं थे कभी। मिले थे क्या? नहीं मिले। मरवण ने मिलने नहीं दिया कि मरवण कौन से, ये यहां पर भी लव ट्रायंगल है। कैसा ट्रायंगल है ये देखो, यहां पर ढोला है, यहां पर मारू है और ये पर मरवण है, अलग अलग है तीनों। इसको मरवण को कहीं कहीं मालवण भी बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं इसको? मालवण भी बोल देते हैं। इसकी शादी इसके साथ हुई थी, इसकी शादी इसके साथ बचपन में हो गई थी, इसको पता ही नहीं है कि मारू मेरी पत्नी है क्या। बाद में पता चला तो इसके अंदर क्या उमड़ा, प्रेम उमड़ा कि पत्नी तो मेरी पहली मारू है। फिर इनके पास उन्होंने कोशिश की मिलने की, लेकिन ये नायक नहीं खलनायक हूं मैं। हाँ, ये बीच में जो संदेशवाहक आते थे उनको मरवा देती थी। इस प्रकार की पूरी कथा है, वो अपन कथा बाद में सुनेंगे। तो ये तो ये वीर प्रधान है। ये ये क्या है सारा का सारा वीर प्रधान है। ढोला मारू प्रेम प्रधान नहीं है, क्योंकि ये कभी मिले ही नहीं है। लास्ट में जाकर के ये मिले थे, लास्ट में मिले हैं, इसने हाथ खड़े कर दिए, नहीं होगा।
तो ये ढोला मारू कहाँ का है? सिरोही का, ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। ढोला मारू सिरोही का लोक प्रचलित प्रचलित लोकगीत है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। जहां मैं इंपॉर्टेंट डलवा रहा हूं आप उनको पहले याद करना, बाकी छोड़ देना चाहिए। मैं इस बात की गारंटी देता हूं कि बाकी छोड़ देना, याद मत करना, याद नहीं करना, ठीक है। बस अभी कंप्लीट नहीं होगा, मैं एक, एक घंटा और पढ़ा दूं तो भी है। आगे वाले गीत थोड़े जटिल गीत हैं, आगे वाले गीत हैं, ये तो बहुत सरल थे सारे प्रचलित गीत हैं। अब आने वाले कुछ दस पंद्रह गीत ऐसे हैं बहुत ही जटिल गीत हैं, वो अपन कल कर लेंगे।